दोस्तों, आज मैं आपको एंड्रॉयड फ़ोन के इंटरनेट की दो ऐसी खुफिया ट्रिक के बारे में बताऊंगा, जिसको जानने के बाद आप सोचेंगे काश पहले पता होता। दोस्तों, अगर आप भी ये दो सेटिंग सीखना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, पहली सेटिंग देखने के लिए आपको फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आ जाने के बाद में सेटिंग में आ जाने के बाद में यहाँ ऊपर ऊपर मिल जाएगा आपको एक ऑप्शन कनेक्शंस, इस पर क्लिक करेंगे। कनेक्शंस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ फिफ्थ नंबर पर एक ऑप्शन दिख रहा है मोबाइल नेटवर्क्स, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन दिया हुआ है allow all SIMs to use data in calls, इसको इनेबल कर देंगे। दोस्तों, इसको इनेबल कर देने से क्या होगा कि मान लीजिए आपके मोबाइल में दो सिम लगे हुए हैं और आपका मोबाइल डेटा सिम वन से चल रहा है, बट अगर आप आपके मोबाइल पर अगर सिम टू पर कॉल आ जाएगा तो क्या होगा कि आपका मोबाइल डेटा बंद हो जाएगा, आप इंटरनेट का यूज नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, इस सेटिंग को अलाउ कर देने से क्या होगा कि अगर आपके फ़ोन में दो सिम है, आपकी कॉल किसी भी सिम पे आ जाएगी, किसी भी नंबर पे आए तो भी आपका इंटरनेट प्रॉपर तरीके से वर्क करता रहेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे सेटिंग की। दूसरी सेटिंग को देखने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। उसके बाद में नीचे नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है अबाउट फ़ोन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में सबसे ऊपर लिखा हुआ है स्टेटस इंफॉर्मेशन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर देखेंगे सबसे ऊपर ही हमको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है सिम कार्ड स्टेटस, इस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा फिफ्थ नंबर पे सिग्नल स्ट्रेंथ। दोस्तों, ये क्या होगा कि यहाँ पर जितना ही माइनस में होगा, जितना ज़्यादा माइनस में होगा, वहाँ पर आपके मोबाइल का जो सिग्नल है वो वीक होता जाएगा। ये जितना ही कम रहेगा समझिए उतना ही आपके मोबाइल का नेटवर्क स्ट्रांग रहेगा। दोस्तों, क्या होता है कि कई बार हम देखते हैं कि हमारे घर में ही कुछ जगहों पर इंटरनेट बहुत अच्छे से वर्क करता है और कुछ जगहों पर ढंग से वर्क नहीं करता है। तो दोस्तों, हम इस सेटिंग के माध्यम से चेक कर सकते हैं कि हमारे फ़ोन का सिग्नल स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा कहाँ पर आ रहा है और हमारा नेट कहाँ पर बहुत बढ़िया चलेगा। यहाँ से हम इसको चेक कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ नीचे दिया हुआ सिम वन के लिए आप चेक कर सकते हैं। अगर आप देखना चाह रहे हैं सिम टू का क्या स्टेटस है तो आप सिम टू पर क्लिक करके आप वो उसका भी स्टेटस यहाँ से देख सकते हैं, अगर आपके मोबाइल में दो दो सिम कार्ड यूज हो रहे हैं तो। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।